नमस्कार दोस्तों, इस वीडियो में जिस स्टॉक के बारे में हम बात करने वाले हैं उसका नाम है Lloyds Engineering Works Ltd. ये स्टॉक 78.90 के प्राइस पे ट्रेड कर रहा है। मार्केट में आज इसने 0.23% का डाउन मूव दिया था। मार्केट कैप है इसकी 9028 करोड़ की। प्रमोटर होल्डिंग 57.20% है। बुक वैल्यू 3.59 है। डिविडेंड यील्ड 0.25% एंड फेस वैल्यू 1 है। फंडामेंटल वीडियो मैं ऑलरेडी बना चुकी हूँ, प्लेलिस्ट में ऐड कर दूंगी, आप देख सकते हैं। अभी के लिए शॉर्ट में देखें तो ये स्टॉक 50 एंड 200 दोनों डीएमए से ऊपर ट्रेड करा है, जो कि एक अच्छी बात है। पी रेशियो मीडियन से थोड़ी सी ऊपर है 5 इयर्स के टाइम स्पेन पे, एंड 1 मंथ पे देखें तो छोटू सी नीचे है, तो ये एक पॉजिटिव पॉइंट है। सेल्स एंड मार्जिन को देखें, ग्रॉस प्रॉफिट मार्जिन, अ, थोड़ा सा ठीक हुआ था, रिकवर हुआ था इस क्वार्टर में, and sales quarter on quarter decrease हुई थी। अभी के लिए चलते हैं हम इसके चार्ट पे। चार्ट पे देखिए आज हमें, अ, काफ़ी अच्छा रिवर्सल देखने को मिला है। स्टॉक काफ़ी नीचे भी गया था एंड उसके बाद रिवर्सल भी हमें सेकेंड हाफ में काफ़ी स्ट्रॉन्ग रिवर्सल देखने को मिला है। अ, सेलर्स का दबाव तो रहा है, बट साथ के साथ हमें, अ, 0.20% का, अ, डाउन मूव भी मिला है, छोटू सा डाउन मूव मिला है, बट यस डाउन मूव ज़रूर मिला है। अभी के लिए तो 78.30 का जो, अ, सपोर्ट है उसको रिस्पेक्ट कर रहा है, उसको ब्रीच ये ज़रूर कर चुका था, तो इतनी भी कोई रिस्पेक्ट इसने नहीं रखी है। तो अभी के लिए थोड़ा सा ये ज़रूर है कि अपना स्टॉप लॉस ज़रूर साथ में लेके चलें अपने एपेटाइट के अकॉर्डिंग। आरएसआई जो है 47.12 पे है। आरएसआई के पास अगर यहाँ से रिवर्सल लेती है, आरएसआई के पास यहाँ पे सपोर्ट भी है एंड, uh, रिवर्सल लेती है तो यहाँ पे हेडरूम भी बहुत ज़्यादा है आरएसआई के पास अभी। एक बार वीकली चार्ट पे चलते हैं क्योंकि 4 डेज हो गया तो थोड़ा अंदाज़ा हमें लग जाएगा। तो यहाँ पे हमें स्पिनिंग टॉप बनता हुआ दिखाई दे रहा है। दूसरा आरएसआई अभी 60 के ऊपर ही है, तो ये एक अच्छी बात है। तो यहाँ पे आरएसआई, अ, अ, सॉरी, अ, ये हमारा जो 20 डे सिंपल मूविंग एवरेज से तो स्टॉक नीचे ही है। बार बार ये ब्रेक करने की कोशिश कर रहा है बट ब्रेक इससे हो नहीं रहा है, सस्टेन नहीं कर पा रहा है। बोलिंजर बैंड का माउथ ज़रूर यहाँ पे नैरो हो चुका है, आप देख सकते हैं। एंड, uh, उम्मीद तो है कि देखिए जैसे ही राइट इशू की उम्मीद हमें, uh, न्यूज़ की उम्मीद थी कि कुछ आएगा, अभी तक तो कुछ आया नहीं। एक बार बीएसई पे चलते हैं तो इसका प्राइस बैंड 20% का है एंड न्यूज़ अभी तक कोई ऐसा आई नहीं है, शायद इसके बाद आ जाए तो हम उसको कवर कर लेंगे बाद में, बट अभी के लिए कोई न्यूज़ ऐसा आई नहीं है। डिलीवरी परसेंटेज वॉल्यूम जो गया है, डिलीवरी वॉल्यूम परसेंटेज जो गया है 47.20 गया है, तो डिलीवरी वॉल्यूम तो काफ़ी अच्छा गया है यहाँ पे। अगर राइट इशू की न्यूज़ आती भी है, अ, कितना रेशो रहता है उस पर काफ़ी सारी चीज़ें डिपेंड करती हैं। तो अभी के लिए हम राइट इशू के बिना ही एनालिसिस करके चलेंगे एंड, अ, अगर राइट इशू की न्यूज़ आ जाती है तो ऑफकोर्स हमारी एनालिसिस चेंज होती है, तो हमें ऑफकोर्स दोबारा से वीडियो बनानी पड़ेगी, बट लेट्स सी।
तो अभी के लिए ये मुझे लग रहा है रिवर्सल कैंडल हो सकती है। वॉल्यूम की बात करें तो कल वॉल्यूम 1.89 मिलियन का था, आज वॉल्यूम 3 मिलियन का आया है। रिवर्सल कैंडल मुझे ज़रूर लग रही है क्योंकि डिलीवरी परसेंटेज जो गया है वो भी अच्छा गया है आज, तो यहाँ से रिवर्स ज़रूर ले सकता है। अब let's see Friday को, that means, uh, tomorrow, reversal ये यहाँ से लेता है कि नहीं लेता है। तो अभी फ्रेश एंट्री की अगर बात करें हम तो लॉन्गर रन के लिए तो ऑफकोर्स ली जा सकती है, शॉर्टर रन के लिए थोड़ी सी दुविधाजनक है। अभी कोई राइट इशू की न्यूज़ आई नहीं है, तो अभी के लिए हम एक टारगेट लेके चलेंगे जो कि, अ, मुझे लगता है कि, अ, टेंथ ऑफ सितंबर, टेंथ और फिफ्टीन सितंबर के आसपास मुझे लगता है ये स्टॉक इसके आसपास 85 के आसपास ट्रेड करता हुआ हो सकता है। अगर राइट इशू आ गया और उसका, अ, अच्छा रेशो आया तो हो सकता है इससे ऊपर भी जाए। तो let's see अब क्या होता है, उसकी रिकॉर्ड डेट कब की आती है, क्योंकि रिकॉर्ड डेट, अ, जबकि भी रहेगी। राइट इशू एक बार अनाउंस हो जाए फिर रेशो एंड रिकॉर्ड डेट का जैसे भी आएगा तो उसके अकॉर्डिंग सारी की सारी एनालिसिस चेंज होती है। तो अगर वो न्यूज़ आ जाती है तो या तो आप मुझे कमेंट सेक्शन में बोल सकते हैं, वैसे मैं भी नज़र रख के रखूँगी अगर वो न्यूज़ आ जाती है। तो अभी के लिए लॉन्गर रन के लिए तो फ्रेश एंट्री बनाई जा सकती है, शॉर्टर रन के लिए ये टारगेट तो हम लेके चले हैं टेंथ और फिफ्टीन सितंबर के बीच के, जो कि, अ, लाइक, अ, टू वीक्स होते हैं। तो, अ, ट्रेडिंग वीक्स कितने होते हैं, जस्ट सेकेंड एक बार चेक कर लेते हैं हम। तो ये अगस्त आ गया एंड ये आ गया हमारा सितंबर। तो सितंबर का फिफ्टीन सितंबर के लेके चले हैं, तो हमारे पास पूरे के पूरे टू ट्रेडिंग वीक्स मिलते हैं। इसके बीच में छुट्टी कितनी है वो तो हमने ऑफकोर्स अभी चेक नहीं किया है। तो ये एक अच्छी बात रहेगी कि टू ट्रेडिंग वीक्स में यहाँ का हम टारगेट लेके चल रहे हैं, बट अभी तक भी बहुत प्रॉमिसिंग ये टारगेट नहीं है क्योंकि अभी तक हमें न्यूज़ का कुछ पता नहीं है। ठीक है, तो, अ, अभी के लिए ये चीज़ ज़रूर है कि यहाँ पे थोड़ा सा गैप जो था वो तो ऑफकोर्स पहले ही फिल हो चुका है। यहाँ पे सपोर्ट ज़रूर स्ट्रांग लग रहा है अभी, क्योंकि यहाँ पे आरएसआई के पास भी स्ट्रांग सपोर्ट है और इसके पास भी सपोर्ट है, एंड जो मेजर सपोर्ट है वो तो यही बनता हुआ दिखाई दे रहा है 72.93 का। तो अगर इसके आसपास कहीं, अ, राइट इशू की न्यूज़ आ जाती है तो हो सकता है कि स्टॉक हमारा, अ, 73 के आसपास भी ट्रेड करता हुआ दिखे। सो let's see कि क्या होता है, अभी के लिए तो कोई न्यूज़ नहीं है। तो अभी के लिए, अ, शॉर्टर रन की एंट्री कुछ ज़्यादा मुझे, अ, प्रॉमिसिंग नहीं लग रही है। रिवर्सल कैंडल ये ज़रूर हो सकती है, बट हमें कंफर्मेशन कैंडल ज़रूर चाहिए रहेगी क्योंकि 81 की जो रेजिस्टेंस है वो बहुत ज़्यादा स्ट्रॉन्ग है। तो 81 की रेजिस्टेंस को ब्रेक करके जैसे ही ऊपर सस्टेन करता है तब एंट्री बनाई जा सकती है, या तो फिर हमें यहाँ पे अगर, अ, वॉल्यूम इंक्रीज करता है, एकदम से स्पाइक अप करता है, तब एंट्री बनाई जा सकती है शॉर्टर रन के लिए। तो ये मेरी एनालिसिस है, कोई बाई सेल होल्ड की रिकमेंडेशन नहीं है। आप अपनी एनालिसिस कीजिए, जानिए, समझिए, पढ़िए और फिर इन्वेस्ट करिए। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए शुक्रिया एंड हैप्पी इन्वेस्टिंग।